जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेंथ का 3.6 का क्वेश्चन टू का पार्ट टू। तो इसमें हमें पूछा गया है कि एक स्त्री और एक पुरुष काम कितने दिन में पूरा करते हैं, ठीक है। तो जो पूछा गया है पहले हम उसे मान लेते हैं। एक स्त्री काम पूरा करती है एक्स दिन में और एक पुरुष काम पूरा करता है वाई दिन में, ठीक है। तो अब आगे जो क्वेश्चन में कह रहे हैं कि एक दिन में एक स्त्री कितना काम करती है, ठीक है। काम पूरा तो वो करती है एक्स दिन में, लेकिन एक दिन में एक स्त्री कितना काम करती है, तो जो हमने माना है मीन्स टोटल डेज हमने जो माने हैं उसको हम यहाँ छेद में ले आएंगे। एक दिन में कैसे निकालते हैं पहले आपको ये समझना ज़रूरी है। हमने टोटल दिन माने हैं एक्स, ठीक है, तो टोटल दिन हमारे नीचे आएंगे और एक दिन में, एक दिन के लिए निकाल रहे हैं ना, इसलिए एक आ जाएगा ऊपर और टोटल दिन आ जाएंगे नीचे, जो कि हमने माने हैं, हमें निकालने हैं, ठीक है। इसी तरह से एक दिन में पुरुष काम करता है एक बटे वाई, क्योंकि उसके लिए हमने वाई दिन को माना है टोटल, ओके, तो टोटल नीचे आ जाएगा। इस तरह से हम एक दिन के काम के भाग का हिस्सा निकालते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन में क्या दिया गया है वो हम देख लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन में दिया गया है कि दो स्त्री और पांच पुरुष, ओके, तो दो स्त्री है तो देखिए यहाँ पर क्या आ रहा था हमारा आंसर, स्त्री के लिए एक बटे एक्स और पुरुष के लिए एक बटे वाई, ठीक है। तो यहाँ पर भी बटे में एक्स और वाई जाएंगे। अब देखिए ये कह रहा है कि दो स्त्री और पांच पुरुष, ओके, दो स्त्री और पांच पुरुष मिलके एक काम को चार दिन में पूरा करते हैं। तो मैंने अभी बताया ना कि टोटल दिन नीचे आ जाएंगे, है ना, और एक दिन का निकालना है। तो दो स्त्री तो दो बटे एक्स, पांच पुरुष तो पाँच बटे वाई, एक काम को पूरा करते हैं चार दिन में, ठीक है। तो इसलिए चार हमारे नीचे आ जाएंगे क्योंकि हम एक दिन का निकाल रहे हैं। दूसरी सिचुएशन में कह रहा है कि तीन स्त्री और छः पुरुष एक काम को तीन दिन में पूरा करते हैं, तो फिर वही बात, तीन नीचे आ जाएगा, है ना, और यहाँ पे स्त्री तीन बटे एक्स, पुरुष छः बटे वाई, ठीक है। तो ये हो गया समीकरण एक और ये हो गया दो। अब यहाँ पर लेंगे हम आदेश, ओके, तो आदेश के लिए हम क्या करेंगे, एक बटे एक्स बराबर ए, एक बटे वाई बराबर बी, ठीक है। तो ये हो जाएगा two A plus five B बराबर एक बटे चार, समीकरण तीन हो गया। Three A plus six B बराबर एक बटे तीन, समीकरण चार हो गया। अब समीकरण तीन को छः से, ये समीकरण तीन है, इसको हम छः से गुणा कर रहे हैं, और ये समीकरण चार है, इसको हम पाँच से गुणा कर रहे हैं। ऐसा हम क्यों कर रहे हैं, ताकि जो बी की टर्म है वो बिल्कुल इक्वल हो जाए, ठीक है। समीकरण तीन को छः से करेंगे तो छः पंजे तीस, और समीकरण चार को पाँच से करेंगे तो छः पंजे तीस, है ना। क्योंकि हमें बी की टर्म को बराबर करना है, इसलिए हम समीकरण तीन को छः से गुणा कर रहे हैं और समीकरण चार को पाँच से गुणा कर रहे हैं, ठीक है। तो ये देखो हमने गुणा कर दिया यहाँ पर।
गुणा करने पर हमें मिला बारह ए प्लस तीस बी बराबर छः बटे चार। देखो समीकरण तीन को हमने छः से गुणा किया ना, तो छः एक कम छः बटे चार, ठीक है। और समीकरण चार को पाँच से गुणा किया तो पाँच तिया पंद्रह, पाँच छः तीस और पाँच एक कम पाँच, ओके। अब दोनों में, दोनों को घटा देना है, ठीक है। तो घटाएंगे ना तो नीचे वाले निशान उल्टे हो जाएंगे, तो प्लस का माइनस, प्लस का माइनस, प्लस का माइनस। अब पुराने निशानों को आपको भूल जाना है, ये प्लस का, ये माइनस का, ये हो गया हमारा कट, ओके। माइनस पंद्रह में से प्लस के बारह गए तो माइनस तीन ए बचे, इसमें से इसको घटाना है तो छः बटे चार माइनस पाँच बटे तीन। अब इसे कैसे घटाएंगे देखो, पूरा हमें इसे सॉल्यूशन करना पड़ेगा। माइनस थ्री ए, ये दो से कट गए, दो तीन छः, दो दूनी चार, तो तीन बटे दो माइनस पाँच बटे तीन, तिरछी गुणा तीन तिया नौ, दो पंजे दस, और फिर नीचे वालों की गुणा छः दो की, दो तिया छः, ओके। दस में से नौ गया तो माइनस वन अपॉन सिक्स। अब ये दोनों यहाँ गुणा हो रहे हैं, इस तरफ आएगा तो पहले तो माइनस से माइनस कट, ओके। अब ये दोनों यहाँ गुणा हो रहे हैं, इस तरफ आएगा तो भाग, तो ये हो गया एक बटे छः तिया अट्ठारह, ए बराबर हो गया छः तिया, सॉरी एक बटे अट्ठारह, ठीक है। आगे देखते हैं। अब समीकरण तीन में आप समीकरण चार में भी रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आंसर सेम ही आएगा, ठीक है। समीकरण तीन में ए बराबर एक बटे अट्ठारह रखने पर, तो समीकरण तीन में जहाँ ए है वहाँ हमने रख दिया एक बटे अट्ठारह, बीच में ब्रैकेट है, तिरछी तिरछा है ना तो कट जाएगा, दो एकम दो, दो निम अट्ठारह, हमें मिला एक बटे नौ प्लस पाँच बटे बी बराबर एक बटे चार। अब एक बटे नौ का पक्षांतरण, तो यहाँ प्लस का था तो यहाँ माइनस का, ओके। पाँच बी को यहीं छोड़ देंगे, तिरछी गुणा नौ एकम नौ, चार एकम चार और माइनस, ठीक है। छः दो की गुणा चार निम छत्तीस, नौ में से चार गया पाँच, छत्तीस का छत्तीस, ठीक है। अब देखो यहाँ पर पाँच भी गुणा हो रहे हैं, पक्षांतरण होगा तो भाग हो जाएगा, तो ये नीचे आ जाएगा, ठीक है। पाँच से पाँच कट, क्या बचा एक बटे छत्तीस, तो बी आ गया हमारा एक बटे छत्तीस। अब जो हमने आदेश लिए थे उसे हम सॉल्व करते हैं। हमने आदेश लिया था ए बराबर एक बटे एक्स, तो ए की वैल्यू आई है एक बटे अट्ठारह, उसे यहाँ रख देंगे। तिरछी गुणा एक्स एकम एक्स, अठारह एकम अठारह, तो हमारा एक्स आया अट्ठारह दिन, यानी कि जो हमने स्त्री के लिए माना था, तो स्त्री काम पूरा करती है अट्ठारह दिन में, ठीक है। बी बराबर हमने माना था एक बटे वाई, तो बी बराबर हमें मिला है एक बटे छत्तीस, ठीक है। तो तिरछी गुणा छत्तीस एकम छत्तीस एकम छत्तीस, वाई एकम वाई, तो वाई बराबर छत्तीस दिन, यानी कि पुरुष काम कर रहा है छत्तीस दिन में और स्त्री काम पूरा कर रही है अट्ठारह दिन में, ठीक है। तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।